नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग दो के पाठ गुना की चर्चा करेंगे और इसके अंतर्गत आज हम इस गुना की अवधारणा की चर्चा करेंगे। आइए हम शुरुआत करते हैं एक गतिविधि से। मैं गतिविधि करूंगा और आप भी इसके साथ-साथ गतिविधि करेंगे और इसके लिए हमें आवश्यक होगा, हमें आवश्यकता होगी कंकड़ों की या गोलियों की या कुछ ऐसे और भी छोटी-छोटी चीज़ों की, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। हमने देखिए कुछ घेरे बनाए हैं, गोल घेरे। अब इन घेरों में मैं दो-दो कंकड़ रखता हूं। ये पहले घेरे में दो हो गए, दूसरे घेरे में दो हो गए, तीसरे घेरे में दो हो गए, चौथे में दो कंकड़ हो गए, पांचवें में दो कंकड़ हो गए और ये छठे में दो कंकड़ हो गए। तो ये पहले घेरे में कितने कंकड़ हैं? एक, दो। पहले घेरे में कितने कंकड़ हुए? दो। और अब ये दूसरे घेरे में, अर्थात ये पहले और दूसरे दोनों को मिलाकर कुल कितने हो गए? दो और दो चार। ये हो गए हमारे चार। और ये कुल तीन घेरे हम ले रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। इसमें कुल कितने हो गए? दो, दो चार और दे, दो छह। और अब हम चार घेरे ले रहे हैं, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो इन चार घेरों में कुल कितने कंकड़ हो गए? दो, दो चार, दो छह और दो आठ। तो ये हो गए हमारे आठ। और अब अगर हम पांच घेरे लेते हैं, ये पहला घेरा एक, दो, तीन, चार, पांच, तो इन पांच घेरों में कंकड़ कितने हो गए? दो, दो चार, दो छह, दो आठ और दो दस। तो अगर हम इस तरह से दो दो कंकड़ लेते हैं तो आ, हमारे कितने होते जा रहे हैं? आ, पहला वाला में आ गया दो, फिर दो अगर हमने घेरा ले लिया तो कुल चार हो गए, तीन घेरा हमने लिया तो छः हो गए और चार घेरा लिया तो आठ हो गए। अगर पांच गोल घेरे में हमने लिया तो ये दस हो गए। इसी तरह से हम आगे बढ़ेंगे, अगर छह गोल घेरे में अगर हम गिनेंगे तो ये दो दो कंकड़ करके बारह हो जाएंगे।
अब हम क्या करते हैं कि प्रत्येक घेरे में एक एक कंकड़ और डाल देते हैं। तो ये पहले घेरे में तीन हो गए, दूसरे में भी तीन हो गए, तीसरे में भी तीन हो गए, चौथे में भी ये तीन हो गए, पांचवें में भी तीन हो गए और ये छठे में भी तीन हो गए। तो अब हम देखते हैं, ठीक उसी तरह से अब हम फिर से देखते हैं। तो पहले घेरे में कितने कंकड़ हैं? एक, दो, तीन। तो पहले घेरे में हो गए हमारे तीन कंकड़। और ये दो घेरे हम मिला देते हैं, पहले और दूसरे, तो कितने कंकड़ हो जाएंगे? तीन और तीन छह हो गए, ये छह हो गए। और अगर हम आ, तीन घेरे, तीन गोल घेरे लेते हैं, पहला घेरा, दूसरा घेरा, तीसरा घेरा, तो इन तीनों में मिलाकर कुल कितने कंकड़ हैं? तीन, तीन छह और तीन नौ। तो तीन घेरों में कुल कंकड़ हो गए हमारे नौ। और अगर हम चार गोल घेरे लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, तो यहां तक में हमारे कितने हो जाएंगे? तीन, तीन छह, तीन नौ और तीन बारह। आप भी जोड़ के देखिए तो ये हो गए हमारे बारह। और अगर हम पांच घेरे लेते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच, यहां तक, यहां तक मैं ले रहा हूं, तो तीन, तीन छह, तीन नौ, तीन बारह और तीन पंद्रह। इस गतिविधि को आप भी करें। आपके पास कंकड़ नहीं है तो आप पत्ते ले सकते हैं, गोलियां ले सकते हैं। हम यहां क्या देख रहे हैं कि हर घेरा में हमने बराबर बराबर रखा है। पहली पहली वाली गतिविधि में हमने दो दो रखा था और इसमें दूसरी बार हमने क्या तीन तीन रखा। तो बढ़ किस तरह से रहे हैं? तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, है ना। पहले में तीन हो गए, दो दो हमने किया तो फिर तीन और तीन छः हो गए, तीन की तीन घेरा लिया तो तीन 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 नौ हो गए। इसी तरह से हमारा आ, ये बढ़ रहा है। अब चित्र को आ, आ, देखते हैं हम लोग। ये तीन चाबियों का गुच्छा है। पहला गुच्छे में तीन चाबी है और दूसरे गुच्छे में भी तीन चाबियां हैं। तो तीन चाबियां और तीन चाबियां कितने हो गए? कुल छह चाबियां। अब देखें आ, दूसरे चित्र में मछलियां हैं। कितनी मछलियां हैं? तीन मछलियां, फिर तीन मछलियां और फिर तीन मछलियां। तो तीन मछलियां, तीन मछलियां, तीन मछलियां, तो कुल कितने हो गए? नौ मछलियां।
अब हम आ, कुछ अन्य चित्र देखते हैं। यह है पेड़ों के चित्र। कौन से पेड़ हैं? हमें लग रहा है कि ये खजूर के पेड़ हैं। तो पहले गुच्छे में यानी पहले स्थान पर ये तीन पेड़ हैं, दूसरे वाले में भी तीन पेड़ हैं, तीसरे में भी तीन पेड़ हैं, चौथे में भी तीन पेड़ हैं। तो तीन पेड़, तीन पेड़, तीन पेड़, तीन पेड़, ये तीन पेड़ कितने बार हैं? चार बार है। तो कुल कितने पेड़ हो गए? बारह पेड़। अब उसके बाद वाले जो चित्र हैं उसमें हम देख रहे हैं बत्तख हैं। कितने बत्तख हैं? दो बत्तख और दो बत्तख। तो दो बत्तख और दो बत्तख हुए चार बत्तख, अर्थात दो बत्तखों के दो बत्तखों के दो समूह हुए और हुए ये कितने? चार बत्तख। इसी तरह से हम चित्र तीसरा चित्र देखते हैं। आ, ये पत्तों का चित्र है, डंठल में पत्ते लगे हुए हैं। कितने पत्ते लगे हुए हैं? एक डंठल में पांच हैं और दूसरे में भी पांच हैं। तो पांच पत्तियां और पांच पत्तियां हुए दस पत्तियां, अर्थात पांच पत्तियों के दो समूह हुए दस पत्तियां। इसी तरह से आप देख रहे हैं कि कुछ और भी चित्र हैं। आज की कक्षा में हमने गुना की अवधारणा को समझा। यह अभी गुना की शुरुआत है। अगली कक्षा में हम इसके आगे की चर्चा करेंगे, गुना की अवधारणा के आगे की। तो अगला वीडियो आप जरूर से देखिएगा। धन्यवाद।